Hello everyone, welcome to my channel. तो आज फ्रेंड्स मैं बात करूंगी स्पीच की। स्पीच की ही ज़्यादा से ज़्यादा बातें करूंगी क्योंकि ऑटिज़्म के मेरे प्यारे बच्चे, इतने सारे पेरेंट्स हैं, इतने सारे जो बच्चे हैं, चाहे ऑनलाइन कंसल्टेशंस वाले हों या ऑफलाइन कंसल्टेशंस वाले हों, ये सारे बच्चे हमारे अटके हुए हैं स्पीच पे, ठीक है। तो इसलिए मैं बात करूंगी स्पीच की ही बात करूंगी, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए, बहुत सारे जो ऐसे बच्चे हैं ऑटिज़्म में जो स्पीच पे अटके हुए हैं, उनमें से बहुत सारे बच्चों को एप्रेक्सिया मैंने देखा है कि उन्हें एप्रेक्सिया है। एप्रेक्सिया का मतलब ये होता है फ्रेंड्स कि बहुत टाइम से आप लोग स्पीच थेरेपी करा रहे हो, एक बार जैसे उसका वर्ड कोई निकला, हेलो या मम्मी निकला, उसके बाद आपके कान तरस गए वो वर्ड दोबारा सुनने के लिए, या फिर कितना भी आप कोशिश करा लो, ठीक है, कितना भी आप कोशिश कर लो, लेकिन उसके वर्ड्स नहीं निकलते। कितने टाइम से आप 10 साल, 13 साल, 14 साल से स्पीच थेरेपी करा रहे हैं, लेकिन बच्चे के वर्ड्स नहीं निकल रहे। वर्ड्स क्यों नहीं निकल रहे? जब तक आपको ये नहीं पता होगा कि व्हाट इज़ एप्रेक्सिया, इसमें क्या दिक्कत बच्चा फेस कर रहा है, तब तक, जब तक आपको उसके पीछे का पता ही नहीं, तब तक भैया स्पीच नहीं आ सकती। कितनी मर्जी आप लोग थेरेपीज़ ले लो, कितने बड़े बड़े स्पीच सेंटर्स पे चले जाओ, स्पीच पैथोलॉजिस्ट पे चले जाओ, ओटी, स्पीच थेरेपी कुछ भी आप करा लो। अब देखो फ्रेंड्स कि जैसे मुझे बोलना है हेलो फ्रेंड्स, ठीक है, मैंने, मेरे दिमाग पे सिग्नल गया, उसने तुरंत बोल दिया हेलो फ्रेंड्स। जैसी मुझे इच्छा हुई कुछ बोलने की, तुरंत मैंने बोल दिया हेलो फ्रेंड्स। बच्चे अब जो एप्रेक्सिया के हैं, जो ऑटिज़्म के बच्चे हैं, उन लोगों को अगर हम मैंने बोला स्टार्ट से हेलो हेलो, तो 30% बच्चों ने मेरी तरफ देखा ही नहीं। इतने टाइम जो स्पीच थेरेपी चली उसमें उन्होंने हेलो कैसे बोला गया उस पर फोकस नहीं किया, कंसंट्रेशन नहीं किया, इसलिए स्पीच नहीं आई। बचे हुए 30% बच्चे का कंसंट्रेशन, फोकस, आई कांटेक्ट ही नहीं था, इसलिए उन्होंने समझ में नहीं आया कि उन्हें क्या बोलना है। और बाकी जो बचे बच्चे हैं उन लोगों में इतने ज़्यादा बिहेवियरल इश्यूज़ और सेंसरी इश्यूज़ और टेंट्रम्स थे कि उस टाइम का उनका माइंड ही स्थिर नहीं था कि what we are being told to do. So this is the three reasons why the speech has not developed in those children who are taking therapies since long, long time. Fine. अब फ्रेंड्स, एप्रेक्सिया के बच्चों में क्या होता है, अगर मैंने बोला हेलो, सबसे पहले हेलो वर्ड जो गया उसके सिग-, हेलो वर्ड ब्रेन तक पहुंचने से पहले ब्रेन तक सिग्नल गया, ठीक है, ब्रेन ने सिग्नल दिया मसल्स ऑफ माउथ को कि मसल्स को चलाओ, टंग की मूवमेंट्स करो कि टंग कैसे चलेगी हेलो में, है लो। मसल्स बोली, मुंह की मसल्स बोली कि कौन सी मसल्स काम करनी है हेलो में। मसल्स को समझ में नहीं आया, सिग्नल इतना स्ट्रांग नहीं है। मसल्स बोली कि कौन सी मसल्स, ई। मैंने बोला हेलो ई, मैंने बोला बाय ई, मैंने बोला एप्पल हाँ, बॉल हाँ। सिग्नल्स नहीं है, उसको नहीं पता है कौन सी मसल्स हेलो में यूज होंगी। So this is the main reason जिसकी वजह से जो आउटपुट है, वो जो वर्ड है वो निकल ही नहीं पाया। ठीक है, मसल्स का एग्जीक्यूशन, मसल्स का कोऑर्डिनेशन, मसल्स का फंक्शन किस तरह से होना है, ठीक है, किस तरह से फंक्शन होना है, किस तरह से एग्जीक्यूशन होना है। फॉर एग्जाम्पल कि अगर मेरे माइंड ने बोला टेक द हैंड अप, मैं ले गई। एप्रेक्सिया वाले बच्चे take the hand up, which hand, कौन सी मसल्स काम करेगी हैंड को ऊपर ले जाने के लिए, ये सारी चीज़ों का पता नहीं होता। ठीक है, अब क्योंकि इस एप्रेक्सिया में एग्जीक्यूशन वर्ड आया है, कोऑर्डिनेशन वर्ड आया है, इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि जब तक वो हमारी आंखों में आंखें डाल के देखेगा नहीं कि मेरा लिप्स कैसे मूव हुआ है हेलो में, है लो, ए ई आई ओ यू, कम से कम तीन से चार घंटे उस जब तक वो देखेगा नहीं मेरे होठों को, जब तक मेरी आंखों में देखेगा नहीं, जब तक फोकस नहीं करेगा, कंसंट्रेशन नहीं करेगा, तब तक एग्जीक्यूशन ऑफ द टास्क नहीं होगा। And one more very important thing is that oromotor exercises doesn't play any role in apraxia. ठीक है, ना फायदा, ना कोई भी फायदा होता है, ना कोई भी नुकसान होता है, क्योंकि आप लोगों को अभी तक ये नहीं पता ऑटिज्म आपके बच्चे को है कि oromotor muscles are not at all weak. वो कोई वीक नहीं है मसल्स, उन मसल्स में कोई पैरालिसिस नहीं है। मसल्स को अपना एक्शन करना नहीं समझ में आ रहा। Muscles are properly strong, muscles have proper coordination, but the understanding part is weak. Muscles की एक्सरसाइज चल रही है, सेंसरी वाइब्रेटर ब्रश चल रहा है, सेंसरी वाले पार्ट में इट्स ओके, बट इनका ना फायदा ना नुकसान ओरोमोटर एक्सरसाइजेस का in the case of apraxia. पुरानी रिसर्चेज आप सारी पढ़िए, कितने प्रतिशत ओरोमोटर एक्सरसाइजेस, ये मसल्स वीक नहीं है, इनको मूवमेंट आती नहीं है, टंग को मूवमेंट आती नहीं है, टंग वीक नहीं है, टंग को मूवमेंट आती नहीं है करनी। ए ई आई ओ यू बुलवाइए, टंग को बाहर अंदर कर सकते हैं, but these are just a support. ये मत सोचिए कि इन चीज़ों से एप्रेक्सिया कवर होगा, but no, it is a big no. केवल बोलने से एक एक साउंड को आंखों में बच्चे का सर पकड़ के अपने फेस के ऊपर गड़ाओगे, कैसे मुझे देख के बोलो ए ई आई ओ यू, बच्चे के साथ साथ करेंगे ए ई आई ओ यू, साथ साथ मूवमेंट्स करना सिखाएंगे, तब एप्रेक्सिया खत्म होगा। And at that time your child will develop speech और start developing the words. ठीक है, अब जैसे मेरे पास इतने सारे बाहर के जो पेरेंट्स आते हैं ना, इतने दूर दूर से जैसे ही आते हैं, जैसे किसी का कोई स्पीच पे अटका है, कोई किसी चीज़ पे अटैक अटका है, कोई राइटिंग पे, कोई कॉग्निटिव पार्ट पे, कोई बिहेवियरल इश्यूज में, तो हम क्या करते हैं, what we do, for example कोई स्पीच के लिए आया बाहर से, चार घंटे के लिए, चार घंटे के लिए अपने सामने आई कांटेक्ट करके उसको बिठाते हैं। बीच में फ्रिक्वेंट ब्रेक्स होते हैं ना, two two minutes, five five minutes, ten ten minutes के ब्रेक होते हैं वन आवर के बाद, लेकिन आई कांटेक्ट करके अपने सामने बिठा दिया, भले ही वो ना बोले, एक लाख वर्ड्स थेरेपिस्ट या मैंने उससे बोलने हैं, ए ई आई ओ यू, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, एक अल्फ़ाबेट कम से कम पचास बार कान के अंदर जा रहा है, उसका माइंड एक्टिवेट हो रहा है, उसके सिग्नल्स एक्टिवेट हो रहे हैं और वो देख रहा है कि लिप्स मूवमेंट्स कैसे हो रही हैं, फिर वो बोलता है। इसीलिए जो आते हैं ना वन वन मंथ के लिए भी जो आते हैं, इमिटेशन एप्रेक्सिया वाले बच्चों में मैं इसी तरह सिखा के भेजती हूँ, चार घंटे, ठीक है, चार घंटे मैं उसको दिखाती हूँ अपना फेस, चार घंटे नॉन स्टॉप बोलते हैं हम लोग, नॉन स्टॉप बोलते हैं, चिल्ला चिल्ला के उसके कानों में अंदर आवाज़ जाती है, सिग्नल्स स्ट्रांग होते हैं कि क्या बोलना है, कैसे बोलना है, मैडम की लिप मूवमेंट कैसे हो रही है, मेरी भी होगी। कोई कान बंद करता है स्टिमिंग से, कोई इरिटेट होता है, लेकिन हम नहीं रुकते because our work is success. हमें बच्चे को ऑटिज्म से बाहर निकालना ही है। ठीक है, अभी थोड़ा सा इरिटेट हो रहा है, कोई बात नहीं, पूरी लाइफ पड़ी है, वो इरिटेट नहीं होगा बिना बोलने वाला जो इरिटेशन होता है। ठीक है, तो गोल ओरिएंटेड काम करें, होलिस्टिक अप्रोच अपनाएं।
फिर देखिए कैसे बच्चे की स्पीच नहीं आती। अगर ओटी की ज़रूरत नहीं है, बच्चे को एक्टिविटीज़ वगैरह स्पीच Therapy जब का सेशन चल रहा है फुल उसका वो होना चाहिए जो रिस्पॉन्स है स्पीच की तरफ। और अगर बच्चा क्लियर नहीं बोल रहा, जैसे एप्पल को पल, तो आप ये दिखाना है आपको कि आपको समझ में नहीं आया, ये प्रिटेंड मत करें कि yes we have understood, no. Apple clear बोलना है, बहुत लाउड बोलना है, तब आपका बच्चा जल्दी निकलेगा ऑटिज्म से। Okay, hope you like my video. Very awareness video है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप शेयर करिए, अपने फ्रेंड्स तक पहुंचाइए ताकि बच्चे की स्पीच जल्दी आए। Stay safe, stay healthy.